इंट्राडे में अगर आपको scalping करनी है और ट्रेंड के साथ करनी है तो आज मैं एक बहुत सिंपल सा आपको एक स्ट्रेटजी बताता हूँ जो कि हैकिनाशी कैंडलस्टिक के साथ होती है और आप EMA और हैकिनाशी यूज़ करके किस तरह से ट्रेंड के साथ आप ट्रेड ले सकते हैं, ये आज हम इस वीडियो पे देखेंगे। ये मैं आपको पूरा जो है वो आपको स्क्रीन पे मैं लाइव दिखाऊंगा और इसके लिए मैं dhan app में यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। एक्चुअली मैं dhan का वेब एप्लीकेशन यूज़ कर रहा हूँ, बट आप चाहें तो dhan का वेब एप्लीकेशन यूज़ करें या आप उनकी ऐप यूज़ करें। सिमिलर इंटरफेस है, ये मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूँ कि इसमें चार्ट पे हम लोग ट्रेडिंग व्यू का चार्ट इसमें दिखता है, उस चार्ट के चार्ट पे हम लोग जो है वो ट्रेड ले सकते हैं। तो ये भी देखेंगे अगर कोई ऐसा ट्रेड मिलता है, जैसा मैं समझाऊंगा, अगर ऐसा कुछ ट्रेड मिलता है तो हम यहीं ट्रेड लेके भी दिखाएंगे। तो चलिए आइए स्क्रीन पे आके हम देखते हैं। तो दोस्तों जैसा आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे कुछ मैंने वॉच लिस्ट में इधर कुछ शेयर्स एडेड हैं और यहाँ पे ये आपका जो है ट्रेडिंग व्यू वाला चार्ट है। इसमें सबसे पहली चीज़ आपको करनी है कि आपको तीन EMA लगाने हैं। EMA होता है एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। तो आप यहाँ पे अगर आप EMA लिखेंगे तो देखिए मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल, ये ऐसे आप लगाएंगे तो इस तरह से ऐड हो जाता है। और इसकी सेटिंग्स आपको चेंज करने के लिए ये इस तरह से आप उनकी इनपुट वैल्यू आप डालेंगे और यहाँ कुछ कलर चेंज करना चाहे तो वो डालेंगे। तो ये देखिए, ये मैंने इस पर तीन EMA लगा रखे हैं, मैं इनको यहाँ विजिबल कर देता हूँ। तो ये पहला जो EMA मैंने लगाया है वो रेड कलर में लगाया है 9 का। दूसरा EMA जो मैंने लगाया है वो लगाया है ग्रीन कलर में, वो 20 का, ये कलर ग्रीन। और तीसरा EMA जो मैंने लगाया है वो है 50 का, 50 का, ब्लू कलर में, ये 50 का, ठीक है। तो मैंने ये तीन EMA लगा दिए हैं और ये तीनों EMA जो हैं, और ये मैंने 5 मिनट की कैंडल स्टिक पे लगाए हैं इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए। ये तीनों EMA जो है वो मुझे बहुत क्लियरली ट्रेंड बता देते हैं। सिंपल बात है, RGB का कॉन्सेप्ट आपको पता है, RGB बोलने में बड़ा आसान होता है। तो अगर मुझे सबसे ऊपर आर दिखता है, फिर G दिखता है, फिर B दिखता है, यानी रेड ग्रीन ब्लू अगर मुझे ऐसे दिखता है, ऊपर रेड है, फिर ग्रीन है, फिर ब्लू है, तो मार्केट ऊपर की तरफ को ट्रेंड कर रहा है, ठीक है। उसका उल्टा अगर मुझे दिखता है, ये कलर मैंने अपने हिसाब से दे रखे हैं क्योंकि मैं ऐसे रखता हूँ, उसका उल्टा अगर मुझे दिखता है कि आर नीचे है, जी उसके ऊपर है और बी उसके ऊपर है, तो ये शेयर जो है वो नेगेटिव ट्रेंड में। जैसे सिंपल सा एग्जांपल, ये देखिए आपके सामने, देखिए अभी यहाँ पे ये आर ऊपर है, जी उसके नीचे है, बी उसके नीचे है, तो ये ट्रेंड जो है इस समय ये पॉजिटिव ट्रेंड में चल रहा है पहली बार, ठीक है। तो ये सिंपली आपको ट्रेंड बताता है। देखिए अभी देखिए ये यहाँ आप देखेंगे तो ये पूरा जो है, ये यहाँ से ट्रेंड शुरू हुआ है, आर ऊपर है, फिर जी, ये बी, तो ये ट्रेंड जो है पॉजिटिव है। इसी तरह से अगर हमको नेगेटिव ट्रेंड अगर हम ढूंढें तो let's say यहाँ पे देखिए ये, इसको मैं थोड़ा सा मैं बड़ा करता हूँ, तो ये देखिए ये यहाँ पहले ट्रेंड पॉजिटिव था, लेकिन यहाँ से देखिए ये आर जो है वो जी को क्रॉस करके आ गया और फिर बी को भी क्रॉस कर लिया, तो अभी ये उल्टा हो गया, आर जी और बी, ये देखिए यहाँ पे आर जी बी, तो ये ट्रेंड नेगेटिव हो गया। और ये पाँच पाँच मिनट की कैंडल स्टिक के लिए है, तो ये इंट्राडे का ट्रेंड हो गया। तो इंट्राडे में ट्रेंड इस समय पॉजिटिव चल रहा है या नेगेटिव चल रहा है, ठीक है। तो ये आपको ट्रेंड बताता है। तो आपको जो ट्रेड लेना है वो ट्रेंड की तरफ को लेना है, पहली बात, ठीक है। अभी और भी मैं आगे बात करूंगा। और दूसरा, ये जो अपनी नॉर्मल जो कैंडल स्टिक्स होती है, let's say मैं कोई भी एक, मैं मान लीजिए ये कौन सा बंधन बैंक है, ये मैं लगाता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि पहले देखिए ये कल जो है इसका ट्रेंड पूरा नेगेटिव चल रहा था, आर सबसे नीचे, तो ये आर जी बी ऐसा है, तो ये ट्रेंड पूरा नेगेटिव है। और आज सुबह से ट्रेंड देखिए इमीडिएटली यहाँ से पॉजिटिव हो गया है। और यहाँ पे आपका ट्रेड बनता था, वो ट्रेड कैसे बनता है वो भी मैं बताऊंगा अभी, है वो एग्जैक्टली आपके लिए। और फिर आप देख सकते हैं कि ट्रेंड पॉजिटिव है, ठीक है। तो पहला तो ये तीन EMA आपको लगाने हैं, 9, 20 और 50। ये आपको क्लियर ट्रेंड बता देंगे कि ट्रेंड ऊपर है या नीचे है, और आपको ट्रेंड की डायरेक्शन में ट्रेड लेना है, पहली बात। दूसरी बात, ये जो कैंडलस्टिक होती है अपनी नॉर्मल जापानीज कैंडलस्टिक, इसमें बहुत ज़्यादा नॉइस होती है, मतलब हर वो डायरेक्शन बताती है। तो इसकी इसके अलावा एक और कैंडलस्टिक है जिसे बोलते हैं हाइकिन आशी, ठीक है। तो ये देखिए, ये मैं सेलेक्ट करता हूँ तो आपको जो है ऐसा लगेगा कि ट्रेंड आपके लिए ज़्यादा क्लियर हो जाता है। हाइकिन आशी ट्रेंड और नॉर्मल कैंडल में एक्चुअली फ़र्क सिर्फ एक होता है कि हाइकिन आशी कैंडल का स्टार्ट जो है वो पिछली कैंडल के सेंटर से होता है, बस, ठीक है। नॉर्मल कैंडल में ऐसा नहीं होता, नॉर्मल कैंडल में जो प्राइस होगा उस पर स्टार्ट होता है। हाइकिन आशी कैंडल में जैसे पिछली कैंडल मान लीजिए ये इतनी बड़ी बनी, चाहे वो रेड बनी हो ग्रीन बनी हो, नेक्स्ट जो कैंडल बनेगी उसका स्टार्ट उसके सेंटर से होगा। अगर यहाँ से ऊपर जा रही है तो ग्रीन बनेगी, नीचे जा रही है तो रेड बनेगी। तो ट्रेंड जो है वो बहुत क्लियरली इसमें दिखते हैं। देखिए ये देखिए, जैसे यहाँ से आपको ट्रेंड जो है, अब ये स्ट्रॉन्ग ट्रेंड अगर हुआ तो आपको नीचे का देखो, आपको कहीं भी जो है नीचे का विक नहीं दिखेगा, मतलब जो मोमबत्ती के जो धागा होता है उसको विक बोलते हैं, तो वो विक नीचे को नहीं दिखेगा, मतलब ट्रेंड ट्रेंड जो है वो बहुत स्ट्रांग है। और जैसे ही देखिए यहाँ पे ये देखिए, ये थोड़ा सा विक दिखना शुरू हो गया, ये मतलब स्लो हो गया ट्रेंड, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये रेड भी बन गया और नीचे विक भी, तो ये ट्रेंड स्लो हो गया। अब यहाँ से फिर मामला जो है गड़बड़ हो गया कि किस तरफ को भी जा सकता है, ठीक है। तो ये और स्ट्रांगली ट्रेंड को दिखाता है ये चीज़, ठीक है। तो ये इससे आपको ट्रेंड क्लियर हो गया। अब ट्रेड कब लेना है, देखिए ट्रेड हमारा बनता है जब भी हमको ट्रेंड में रिवर्सल दिखता है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये देखिए, ये ट्रेंड जो है वो नेगेटिव था, आर नीचे फिर जी बी उल्टा, ठीक है। तो पहले आप देखेंगे कि यहाँ पे आर ने पहले जी को क्रॉस किया और फिर बी को क्रॉस किया, ठीक है। पहले जी को क्रॉस किया, बी को क्रॉस किया, अब आर जी बी उल्टा हो गया, राइट। और ये जगह है जहां पे आपका कॉल का आपको डिसीजन लेना है कि क्या यहां पे कॉल लेना है। उसके लिए दो कंडीशंस है। पहली कंडीशन है कि उसका पिछला जो हाई बना है, जो कि अभी इस केस में यहां है, यहां मैं एक लाइन खींच लेता हूं इस तरह से, ठीक है। तो ये जो पिछला हाई बना है उसके ऊपर आपको जो है वो मतलब यहां से एक तरह से छोटा सा ब्रेकआउट है, तो उसके ऊपर ही आपको ट्रेड लेना है। ट्रेड किस तरफ से लेना है वो आपको ट्रेंड पता लग गया है कि यहां से ट्रेंड जो है ये पहला क्रॉसओवर हुआ, रेड ने ग्रीन को क्रॉस किया और दूसरा क्रॉसओवर इस कैंडलस्टिक पे ब्लू को क्रॉस कर लिया, तो अभी क्लियर हो गया कि दोनों जो है नाइन वाले ने ट्वेंटी को भी और फिफ्टी को भी दोनों को क्रॉस कर लिया, तो अभी ट्रेंड पॉजिटिव हो गया है। लेकिन जब वो इसको क्रॉस करे और उसकी अगली कैंडलस्टिक के टॉप पे अगर दोनों जो है वो वो उन पे बन रहे हैं तो वहां पे आप ट्रेड लेंगे। तो जैसे इस कैंडलस्टिक में ये क्रॉस ओवर हुआ है तो आप अगली कैंडलस्टिक में जाएंगे और उसका टॉप अगर इस पॉइंट से ऊपर है तो यहां पे आप अपना ट्रेड जो है वो ले लेंगे। ठीक है, अब आप सोचेंगे कि सर ये तो इतना दूर है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं, अगर ट्रेंड है और सही ट्रेंड आपने पकड़ा है तो बहुत इजीली, और इसमें क्या है, इसमें आपका स्टॉप लॉस बहुत इजीली जो है लग जाता है और स्टॉप लॉस के साथ आपका स्टॉप लॉस जो है वो साथ में आप मूव कर सकते हैं, समझे। तो अभी देखिए क्या हुआ, अब ये देखिए यहां से ये पहला क्रॉसओवर मिला, ये दूसरा क्रॉसओवर मिला, मतलब यहां इमीडिएटली आपको चेक करना है और ये लाइन आपने खट से खींच देनी कि इससे ऊपर और नेक्स्ट कैंडल जहां क्लोज हो रही है, तो नेक्स्ट कैंडल अगर न, जो है नेगेटिव क्लोज हुई तो नहीं, पॉजिटिव क्लोज हो रही है, ऊपर क्लोज हो रही है और इसकी भी ऊपर क्लोज हो रही है, यहां पे आपने ट्रेड ले लेना है। और आपका स्टॉप लॉस जो पिछली कैंडल स्टिक है इससे जहां ट्रेड ले रहे हैं उसके नीचे, यानी इस पॉइंट पे आपका स्टॉप लॉस रहेगा। ओके, और स्टॉप लॉस ट्रेंडिंग रहेगा ऊपर की तरफ को। देखिए जैसे अब आपने ट्रेड ले लिया मान लिया, जैसे ही नेक्स्ट कैंडल स्टिक बनी ग्रीन, वो क्लोज हुई तो आपका जो स्टॉप लॉस है वो मूव होके जो उससे पिछली कैंडल स्टिक है उसके बॉटम में लग जाएगा। तो ये जो स्टॉप लॉस है ये ध्यान रखिए, ट्रेंड कितने भी लंबा चल सकता है, जरूरी नहीं है कि खत्म हो जाए, आपको अपना स्टॉप लॉस जो है वो मूव करते जाना है। तो पहला नेक्स्ट कैंडल स्टिक बनी तो आपका स्टॉप लॉस मूव होके उसके अगली कैंडल स्टिक के नीचे आ जाएगा। नेक्स्ट कैंडल स्टिक बनी तो उसके जो पिछली कैंडल स्टिक है उसके पीछे आपका स्टॉप लॉस जो है चलता जाएगा। तो आपका स्टॉप लॉस आप देखिए ये इस तरह से आप देखेंगे, क्योंकि ये जो है ये हाइकिन आशी कैंडल्स हैं, आप समझिए। तो इसका मतलब ये है कि कोई भी कैंडल जो नेक्स्ट बन रही है वो पिछली कैंडल का हाफ ब्रेक नहीं कर रही है, आप समझ रहे हैं। ये देखिए सब स्ट्रॉन्ग कैंडल है, तो इस तरह से आपका जो है वो ये आपका बनता चला जाएगा यहां तक भी देखिए, ठीक है। अब ये नेक्स्ट कैंडल स्टिक बनी, ये नीचे आई लेकिन फिर भी उसने क्रॉस नहीं किया और ऊपर ही गई। तो उसके बाद भी जब ये वाली कैंडल स्टिक पे जब प्राइस आएगा तो आपका ये यहां मूव हो जाएगा। जब इस कैंडल स्टिक पे प्राइस आया तो ये मूव होके यहां आ गया और ऑलमोस्ट आपको आइडिया लग रहा है कि भाई अब लगता है ट्रेंड शायद खत्म होने वाला है। और जैसे ही वो इस पे आएगा और ये देखिए ये इसने इसको टच किया, आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा और आप यहां पे मार्केट से बाहर निकल जाएंगे। आपको सिर्फ स्टॉप लॉस लगाना है, टारगेट नहीं। इंट्राडे का है, पूरा दिन आप इसको ट्रेंड कीजिए जहां पे आपका स्टॉप लॉस, और ये स्टॉप लॉस जो है वो ट्रेलिंग है। तो आप देखिए आपने यहाँ पे जो है 214 में ट्रेड लिया था और आप 217.45 में आप इस ट्रेड से जो है वो एग्जिट किए हैं। और आपका स्टॉप लॉस कितना सा था, आपने 214 पे लिया था और आपका स्टॉप लॉस था 212, तो दो का स्टॉप लॉस था।
साढ़े तीन का आपको प्रॉफिट मिला है, तो रिस्क रिवॉर्ड भी अच्छा है और आप ट्रेंड के साथ ट्रेड कर रहे हैं। ये एक एग्जाम्पल मैंने दिया। अपन और कहीं देखते हैं अगर इस तरह का कुछ और ट्रेड दिखाई देता है। ये देखिए, ये ट्रेड जो है वो यहाँ पे आपका ये कौन सा है, एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक में भी देखिए, ये देखिए, ये कल शाम को जो है वो ट्रेड बिल्ड हुआ था। यहाँ पे देखिए, थोड़ा सा मैं इसको मैं बड़ा कर देता हूँ ताकि आप क्लियर दिखे। ये देखिए, पहला ट्रेंड जो है नेगेटिव था, आर जी बी, नीचे आर है फिर जी है बी है, ये नेगेटिव ट्रेंड है। लेकिन यहाँ से फर्स्ट रिवर्सल जो है आर ने जी को क्रॉस किया और ये आर ने ब्लू को भी क्रॉस कर दिया, तो ये फर्स्ट क्रॉसओवर, इस पे सेकंड क्रॉसओवर, ठीक है। तो इस कैंडल के टॉप पे हम ट्रेड ले सकते हैं अगर वो पिछले हाई से, पिछला हाई इसका ये है देखिए, तो ये हाई अगर मैं यहाँ एक लाइन खींच दूं तो इससे अगर हाई निकलता है ये वाला पॉइंट, ये फर्स्ट क्रॉसओवर, सेकंड क्रॉसओवर, तो इसमें यहाँ पे हमारा ट्रेड बनता है इस लाइन पे, यहाँ पे ट्रेड बनता है और इस जगह जो है वो हमारा स्टॉप लॉस बनता है। तो आपने यहाँ पे ट्रेड ले लिया, अब आपको जो है कुछ नहीं करना है। स्टॉप लॉस आपका कहाँ है, यहाँ है। स्टॉप लॉस अभी हिट नहीं होगा आपका। स्टॉप लॉस कहाँ जाके हिट होगा, आपका स्टॉप लॉस हिट होगा यहाँ पे जाके। ये देखिए, पहले आपका स्टॉप लॉस यहाँ है, वो नहीं हिट करेगा। जब ये कैंडलस्टिक बननी शुरू हुई तो आपका स्टॉप लॉस यहाँ जाएगा और ये बनते ही नीचे को आएगी, तो इस प्राइस पे आप एग्जिट करेंगे। यहाँ भी मैं एक लाइन खींच देता हूँ, तो ये तो इस तरह से आप ट्रेंड को हैकिन आशी के साथ बहुत ईजिली ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ इंट्राडे में आप ट्रेड कर सकते हैं। और कोई एग्जाम्पल हम लेके देखते हैं। ये सब ऊपर वाले एग्जाम्पल हो गए। इसी तरह से अगर कोई नीचे वाला एग्जाम्पल अगर कोई दिखाई देता है तो देखिए, जैसे यहाँ पे क्या था, यहाँ पे आ, ये पहला क्रॉसओवर मिला है नेगेटिव साइड में, ये दूसरा क्रॉसओवर इस कैंडलस्टिक पे, और ये जो है यहाँ पे आप ट्रेड ले सकते हैं अगर ये इसको क्रॉस कर रहा है तो। यहाँ पे वो क्रॉस नहीं कर रहा है तो यहाँ पे अब हमारा ट्रेड नहीं है। हम और पीछे देखते हैं, ये एक और क्रॉसओवर है देखिए। पर ये जो इस तरह की कैंडल्स जब बनती है ना, जब भी हाकिनाशी में बहुत सारी विक्स ऊपर या नीचे बन रही हैं, छोटी छोटी कैंडल बन रही है, तो वो स्ट्रॉन्ग ट्रेंड नहीं है, और स्ट्रॉन्ग ट्रेंड नहीं होगा तो आपको फॉल्स सिग्नल मिलेंगे। तो कोशिश करें कि अगर स्ट्रॉन्ग कैंडल नहीं बन रही है, अगर दोनों तरफ को छोटी छोटी सी विक्स बन रही है, ऊपर विक्स बन रही है या छोटी कैंडल बन रही है, तो उसमें ट्रेड ना करें। तो ऐसे वाले में शायद मैं अवॉइड ही करूँ। मैं एक बार और आगे जाता हूँ। ओके, ये देखिए थोड़ा सा एक मैं आ, ये यहाँ पे negative trend, sorry positive trend पहले से ही आ रहा है, कहीं क्रॉसओवर नहीं है। ये आज क्रॉसओवर हो सकता है। ये देखिए, ये एच डी एफ सी का है, तो ये देखिए जो यहाँ पहले ये पॉजिटिव लाइन है, आर जी बी, आर ऊपर है, जी बी ऊपर से नीचे है, तो ये पॉजिटिव ट्रेंड चल रहा है। लेकिन यहाँ हमारा पहला क्रॉसओवर आ गया है, देखिए पहला क्रॉसओवर आ गया है, दूसरा क्रॉसओवर अभी आने को है। आप देख रहे हैं ये दूसरा क्रॉसओवर अभी आने को है। अगर यहाँ पे क्रॉसओवर आया तो इसके बाद जो कैंडलस्टिक बनेगी वो मैं देखूंगा कि वो कहाँ पे क्लोज हो रही है, वहां पे मेरा ट्रेड बनता है। अगर वो कैंडलस्टिक इस लाइन से ऊपर बनती है, जो कि मुझे लग रहा है कि शायद बनेगी, हम्म, तो, तो ये लाइन में कुछ एक कलर दे देता हूँ इसको, let's say मैं ये कलर दे दिया, तो इस लाइन के ये जो कैंडलस्टिक बन रही है, देखिए ये सेकंड क्रॉसओवर होने वाला है। तो अगर ये कैंडलस्टिक बनती है पाँच मिनट की और इससे आगे निकल के बनती है तो वहां पे मैं नेगेटिव साइड का ट्रेड ले लूंगा। ये लाइव ट्रेड की मैं बात कर रहा हूं, ये अभी जो है वो वो लाइव मार्केट चल रहा है ये dhan app पे। तो यहाँ पे मैं ट्रेड ले लूंगा और मेरा स्टॉप लॉस जो है वो उससे पिछली जो कैंडल है ये वाली, उसके इस पॉइंट पे मेरा स्टॉप लॉस रहेगा। तो अगर मान लीजिए वो कैंडल यहाँ क्लोज होती है तो यहाँ मेरा ट्रेड रहेगा, यहाँ मेरा स्टॉप लॉस रहेगा और जैसे जैसे वो नेक्स्ट कैंडल पे जाएगा मेरा स्टॉप लॉस पिछली कैंडल के टॉप पे मूव करता चला जाएगा नेगेटिव साइड। तो अभी मुझे नहीं पता ये मार्केट इधर जाएगा कि नहीं जाएगा, अगर ये यहाँ क्रॉस हुआ तो मैं इस पर ट्रेड लूँगा। तो दोस्तों ये बहुत सिंपल सा है, आप तीन EMA लगाइए, नौ, बीस, पचास, वो आपको ट्रेंड बताएगा। हैकिनाशी में ट्रेड लेने से फ़ायदा ये है कि आपको आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस पता चलता चला जाता है। नहीं तो लोग होते क्या हैं, ट्रेंड में लेते हैं लेकिन बहुत जल्दी एग्जिट कर जाते हैं। हम हमारे विनिंग ट्रेड से अगर जल्दी एग्जिट हो गए तो वो भी एक तरह का लॉस ही होता है। तो हम तब तक जब तक ट्रेंड, और ये ट्रेंड कई कई बार दो दो तीन तीन दिन तक चलता है, जब तक हमारा ट्रेंड चल रहा है हम ट्रेंड को फॉलो करते हैं। और हम नॉर्मली जो है वो वो तीन साढ़े तीन के आसपास ही एग्जिट करते हैं अगर वहाँ तक ट्रेंड चलता है तो। तो आपको ज़बरदस्ती थॉट प्रोसेस नहीं डालना है कि नहीं अब लग रहा है ट्रेंड रिवर्सल हो जाएगा, हो जाएगा तो वो हाइकिनाशी अपने आप दिखा देगा, एक दो कैंडल ऊपर नीचे विक वाली बताएगा और फिर आपके स्टॉप लॉस को वो हिट कर देगा, जो कि आप ऑलरेडी ट्रेल कर रहे हैं। और ट्रेलिंग आपको एग्जैक्टली पता है कहाँ पे ट्रेल करना है। तो ये बहुत सिंपल सा मेथड है। अगर आपको यूजफुल लगा हो और वीडियो समझ में आया हो तो वीडियो को एक थम्स अप दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.